HELLO FRIENDS, ANGEL KI RASOI MEIN APKA SWAGAT HAI। कैसे आप सब? I hope सब ठीक होगा। तो बारिश देखी आपने आज? ऐसी बारिश में बाहर जाना तो दूर की बात, मैं तो सोच भी नहीं सकती, क्योंकि लाइट बंद, बारिश ऐसी, मुझे तो स्त्री मूवी याद आ गई सच्ची में। सब्जी तो कुछ है नहीं, तो थोड़ा सा पनीर पड़ा है और onion, fresh coriander, green chilli मैंने मिक्स कर दिया है। तो चलिए आपको ऐसे पिज़्ज़ा के जैसा पराठा खिलाते हैं क्या आज। तो देखा मैंने उसमें सिर्फ नमक ही डाला, और अगर आप चाहे तो ब्लैक पेपर डाल सकते हैं। तो ये मैं तीन पराठों के लिए ही आटा लगा रही हूँ, तीन से चार पराठे बन जाएँगे। तो अच्छे से जैसे नॉर्मल रोटी का आटा हम लगाते हैं वैसे ही आटा लगाना है। और अब एक लोई लेके बेल देना है पराठे को। और हाँ, इसको बढ़िया ट्विस्ट और टेस्ट देने के लिए आज हम देसी घी का इस्तेमाल भी करेंगे। और ये जो आप देख रहे हैं ना, लाल चटनी, सूखा मसाला जो वड़ा पाव के साथ हम लेते हैं, ये अक्सर मेरे घर में आपको मिलेगा ही। और चटनियाँ भी मिलेगी, ग्रीन हो रेड हो। तो इसको मैंने अच्छे से पराठे पे प्रेस कर दिया और स्टफिंग भी डाल दी। जब तक मैं पराठा पैक कर रही हूँ, आप जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन भी क्लिक कर दीजिए। अगर आपने सब्सक्राइब किया है तो तहे दिल से thank you. बहुत ही आसान तरीके से पराठा है, एकदम पिज़्ज़ा स्टाइल में बनेगा। और जैसे आप देखेंगे पराठा तो आपका मन ज़रूर चाहेगा कि मैं भी ये पराठा कल ही बनाऊं। तो देखा आपने, मैंने पराठे को पैक कर दिया और अच्छे से हल्के हाथों से हमें इसको रोल करना है। ज़्यादा प्रेशर नहीं देना है, नहीं तो आपका ओनियन और पनीर बाहर पचक के बाहर निकल आएगा। बस रोल हो गया। तो अभी तवा गरम कर देते हैं, तवे पे डाल देते हैं। और दोस्तों आप कौन से सिटी से देख रहे हैं वीडियो मुझे ज़रूर बताइए, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। रेसिपी इजी है, सिंपल है, बच्चों की फेवरेट है, पनीर भी है इसमें और एकदम हेल्थी है, नो मैदा है और ना ही और कोई आटा है, तो रोटी का आटा है इसमें अच्छे से। और दूसरी बात तो इसमें पनीर है जो बच्चों को बहुत ही कम पसंद है, तो आप पनीर में पराठे में स्टफ़ करके खिला सकते हैं। तो देखिए ऊपर से हम अब थोड़ा थोड़ा सा बटर लगाएंगे, क्योंकि बच्चे तो बटर और चीज़ के बहुत शौकीन रहते हैं। तो मैं हल्का हल्का बटर लगा रही हूँ, मैं बाकी सब पराठों पे बटर नहीं लगाने वाली हूँ। ये जो मेरी बड़ी डॉटर है उसको बटर से बहुत ही प्यार है, तो उसको हम बटर लगा के पराठा क्रिस्प करके देते हैं।
उसने वीडियो भी शूट की है, आप देखिएगा कैसे हम टू डम टू है। और उसको चीज़, बटर, पनीर, इन सब चीज़ों से बहुत ही प्यार है। तो ये देखिए कितना शानदार तरीके से हमारा पराठा बन के रेडी हो चुका है। आप चाहे तो बीच पे कट भी कर सकते हैं। और बहुत सारा चीज़ डालेंगे हम। चीज़ मैंने अमूल का लिया है, आपके पास जो है आप वो ले सकते हैं दोस्तों। तो बस करना क्या है, रेडी हो चुका है पराठा। और गर्मा गर्म बाइट लीजिए, मज़े लीजिए। रेसिपी आपको थोड़ी सी भी पसंद आई तो लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। और ये देखिए सर्कल में भी मैं आपको दिखा रही हूँ एक दूसरा पराठा, और ये भी उसी तरह से हम सेकेंगे। तो बाय, टेक केयर, एंजॉय कीजिए। रेसिपी पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। हाँ दोस्तों, एक बात, अगर आपको सिर्फ ओनियन नहीं डालना है तो आप चॉप कैप्सिकम और कैरोट वेजिटेबल्स जो भी मन चाहे डाल सकते हैं। तो देखा है ना झटपट रेसिपी और टेस्टी यम्मी पराठा। तो आप कब बना रहे हैं ये पराठा, मुझे जल्दी से कमेंट में बता दीजिए। और देसी घी भी मैंने घर का ही निकाला हुआ है, मैंने बहुत बार वीडियो शेयर शेयर की है। अक्सर चार पाँच दिन की मलाई बन जाती है या एक हफ्ते की, तो मैं देसी घी बना लेती हूँ। तो मिलते हैं न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अपना और अपनों का ध्यान रखिए। बाय, टेक केयर, एंजॉय कीजिए। Thank you for watching.